कि कालाधन आएगा तो पेट्रोन तीस रूपे का हो जाएगा इसा अपनी कहा रहा है लेकिन अब एक दाम इतने बढ़ रहा है तो इसका मतलब कालाधन देश में बढ़ रहा है कि देखो जो कालाधन प्रश्टाचार व्यवस्था परिवर्तन के लिए जो हमने पूरे देश में अंदोलन चलाया तो मैंने उस समय कुछ प्रोविजन्स रखे थे कि टैक्स टैर्रेजम से और अलगलग प्रकार के जो कुछ आर्थिक सुधारों के कारिक्रम थे तो मैंने यह बोला था कि जो क्रूड आयल का रेट है उसके अनुरूप यह दी तेल बेचा जाए और उसके ओपर टैक्सेशन कम कर दिये जाए तो निश्वीत रुपसी जो मैंने बोला था हो सकता था अब सरकार ने जिस तरह से पूरी अर्थिव्यवस्था को संजोया हुआ है अब उन आट्रहित के सामजी कारियों को भी जारी रखना है अलग अर्थिक चुनोतियां है सरकार को सरकार भी चलानी है तो उसके लिए उनको जो टैक्स है उसको नहीं अटा पा रहे है तो कभी न कभी तो इस अपना साकार हो गया ऐसे अपिक्षा है